हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे Eid special sheer khurma. Please video को लास्ट तक देखें और कमेंट करके बताएं रेसिपी कैसी लगी। और ईद की ईदी में मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले दी गई क्वांटिटी या आपको जितना चाहिए उतनी क्वांटिटी में बादाम, काजू और पिस्ता ले और तीनों को अलग अलग गर्म पानी में थोड़ी देर भिगो दे और बादाम और पिस्ता के छिलके निकाल कर तीनों को काट ले। फिर एक पैन में एक टेबलस्पून घी ले और उसमें 50 ग्राम कटे बादाम डालकर लगातार चम्मच चलाते हुए लो फ्लेम पर हल्का गोल्डन ब्राउन करके एक प्लेट में निकाल ले। फिर बचे घी में एक टेबलस्पून घी डालकर 50 ग्राम कटे काजू डालकर लगातार चम्मच चलाते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन करके निकाल ले। फिर बचे घी में एक टीस्पून घी डालकर उसमें 50 ग्राम कटे पिस्ता डाले और लगातार चम्मच चलाते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन करके निकाल ले। फिर बचे हुए घी में एक टीस्पून घी डालकर 30 ग्राम किशमिश डाले और लगातार चम्मच चलाते हुए किशमिश को फूल जाने पर निकाल ले। फिर बचे हुए घी में एक टीस्पून घी डालकर 50 ग्राम सेवियों को हाथ से तोड़कर डालें और भून लें और हल्का गोल्डन ब्राउन होने पर निकाल लें। सेवियों को अलग रखें और बाकी सारे ड्राई फ्रूट्स को मिला लें। इसमें चार पाँच लोगों के लिए शीर खुरमा बन जाएगा। अब मैं यहाँ दो लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए एक लीटर दूध लिया है और आधे ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करूँगी। आपको पूरा बनाना हो तो दो लीटर दूध ले। अब एक लीटर दूध को उबालकर लगातार चम्मच चलाते हुए तीन चौथाई तक रिड्यूस कर ले। फिर आधे ड्राई फ्रूट्स और आधे सेवियाँ डालकर चम्मच चलाते हुए दूध को आधा कर ले। फिर उसमें एक आठवां टीस्पून इलायची पाउडर और तीन टेबलस्पून चीनी या आपको जितना मीठा चाहिए उतनी चीनी डालकर तीन चार मिनट के लिए पका ले। तैयार है Eid Special Sheer khurma. गर्म गर्म सर्व करें। वीडियो को पूरा देखने, लाइक करने और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए thank you. Please मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। Thank you.